किसान भैया नमस्कार, मैं हूँ गोविंद पटेल और ये जो आप देख रहे हैं ना, ये इस धान में जो है अभी ब्लास्ट रोग लगे हुए हैं। धान में ब्लास्ट रोग तब लगता है जब धूप, फिर बारिश, फिर धूप, फिर बारिश, इस तरीके से जो मौसम चेंज होते हैं ना तो उसमें धान में ब्लास्ट लगते हैं। तो मैं आज आपको जो है इसको पहचानने का उपाय, क्या स्प्रे करें और स्प्रे के बाद मतलब कि वो बीमारी छूटा कि नहीं छूटा, उसके भी मैं आपको जो है कुछ वो बताऊँगा मतलब कि जो उसको आप देख के समझ सकते हैं कि वो बीमारी गया कि नहीं। क्या होता है कि जैसे कि कीट लगा है, कीट का आप स्प्रे करेंगे, कीट खत्म हो जाएगा, आपको पता चल गया कि आपके खेत से कीट चला गया। लेकिन जैसे कि इसमें सब में जो है फंगस लगे हुए हैं तो स्प्रे करने के बाद ये घाव तो जाएगा नहीं, आने वाले पत्ती में ये बीमारी नहीं फैलेगी, बस वही रहता है। तो कैसे पता चले, क्योंकि ये जो है पंद्रह बीस दिन में पूरा खेत को ख़त्म कर देता है। ये इसकी शुरुआती अवस्था है। मैं आज आपको डिटेल से बताऊंगा। देखिए, ये जो ब्लास्ट बीमारी है, एक तो पत्ते में लगती है और ये जो है फंगस जनित बीमारी होती है। इसकी रोकथाम के लिए आप ट्राईसाइक्लाजोल पचहत्तर डब्ल्यू पी में जो आती है 120 ग्राम, उसका स्प्रे कर दीजिए पर एकड़। प्रोपिकोनाजोल का स्प्रे कर सकते हैं, नेटियो का स्प्रे कर सकते हैं, एमी स्टार टॉप का स्प्रे कर सकते हैं, गैलीलियो का कर सकते हैं, फ्यूजियन, ऐसे बहुत सारे जो है होती है, किसी एक का आपको स्प्रे करना है। अब मैं इसकी जो है मतलब कि जैसे कि शुरुआत आप कैसे पहचानोगे, तो इस तरीके से जो है धब्बे दिखेंगे, एक ही धब्बे नहीं, आपको बहुत सारे जो है धब्बे आपके खेत में दिखाई देंगे। और धान की ग्रोथ जो है ना, मतलब कि नए नए पत्तियां जो है आपको ऊपर दिखेंगे और कुछ जैसे कि ये जो नए नए पत्तियां हैं ये आपको ऊपर की तरफ नजर आएंगे, लेकिन पौधा आपको जो है दबा दबा सा महसूस होगा। पत्ते मतलब नीचे के पत्ते जो है दबे रहेंगे, ऊपर के पत्ते जो है खड़े खड़े हो जाएंगे। तो आप समझ सकते हो कि इसमें भी ब्लास्ट के लक्षण है। सबसे अच्छा तरीका है इस तरीके से धब्बे को पहचानना। तो आफ्टर स्प्रे के बाद आप कैसे पहचानोगे कि आपकी जो फंगीसाइड आपने जो डाला है उससे दूर हो गया। देखिए मैं आपको बताता हूँ, जो नए पत्ते निकलते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं ये वाला जो पौधा है, इसके ये नए पत्ते हैं, ये वाले नए पत्ते हैं, ये सब जो है नए पत्ते हैं। तो नए पत्ते में धब्बे दिखने नहीं चाहिए। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, ये वाला जो है नया पत्ता है, लेकिन इसमें आप देख रहे हैं यहाँ पे धब्बा है, और इसके ये वाले नए पत्ते हैं, इसमें भी आप देख रहे हैं धब्बा है। ये वाले नए पत्ते हैं, इसमें अभी धब्बा नहीं आया है, मतलब कि इसमें भी जो है धब्बा आने वाला है, आ जाएगा, एक दो दिन के अंदर में धब्बा आ जाएगा, क्योंकि फंगस जो है इधर उधर फैलते रहते हैं। तो इस तरीके से आपको जैसे कि ये वाला नया है, एकदम आप देखेंगे नोक में आपको जो है दिखाई देगा कि इसमें जो है ब्लास्ट आ चुका है। तो इस तरीके से जो है ब्लास्ट के लक्षण रहते हैं और यह जो है पूरा खेत को जो है पूरा क्रॉप को जो है बर्बाद कर देता है। तो इसका उपाय आप जरूर करें, इस तरीके से आप अपने खेत में पहचानें। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।